आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वीवो फ़ोन में Hotspot Setting कैसे करें। यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूँ। सबसे पहले हॉटस्पॉट चालू कैसे करें, उसका पासवर्ड कैसे देखें, कैसे चेंज करें और उसमें सेटिंग कैसे करें, मैं आपको सब बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है, अपने फ़ोन में सेटिंग ढूंढ लीजिए कहाँ पर है और सिंपल इसे ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जिसका नाम होगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस पे आपको टच करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा हॉटस्पॉट एंड टेथरिंग, इस पे टच करें, आपको मिल जाएगा यहाँ पे वाईफाई हॉटस्पॉट, या आपको मिलेगा हॉटस्पॉट। अगर आपको यहाँ से नहीं मिलता है तो सिंपल आप नोटिफिकेशन बार को नीचे करें, आपको मिलेगा यहाँ पे हॉटस्पॉट। इस पे लॉन्ग प्रेस करें, आपके पास यही पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा हॉटस्पॉट, इसे ओपन करें। यहाँ पे सबसे पहले इसे चालू करें। यहीं पे आपको मिल जाएगा हॉटस्पॉट नेम, यहाँ से आप इसका नाम चेंज कर सकते हैं, आप नाम रख सकते हैं अपना। यहाँ से इसका क्यूआर कोड मिल जाएगा आपको या इसके आसपास। यहाँ मिलेगा सिक्योरिटी, आप इसकी सिक्योरिटी चेंज कर सकते हैं। पासवर्ड हटाना है आपको तो नन पे क्लिक कर दीजिए, पासवर्ड हट जाएगा। पासवर्ड देखना है तो इस पर टच करें और चेंज करना है तो इस पर ही यहाँ पे टच करके इसे चेंज करें। तो यहाँ पे हम नया पासवर्ड डाल देते हैं कुछ ऐसा। आप वन टाइम लिमिट सेट कर सकते हैं कि कोई एक बार आपसे हॉटस्पॉट से कनेक्ट करे तो कितना डाटा चला सके। यहाँ पे अगर आपका हॉटस्पॉट बंद हो जाता है तो इसे चालू करिएगा, यानी कि इसे बंद रखिएगा, ये आपका चालू होगा। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।